एक बार एक बंदा आया गुरू माहराज के पास आना था उसने वह स्थिख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष बेले खोपे तो ले आओ एक के शिर खोपे क्या होते हैं थो में स Techopay लॉडिए हाष फिरिए में पंडिए बोलते हैं Americans ugh blinkers जे बिन्ंगर्गर्ज क LOते ह compression allowed तो मध् talented घ्रीग्र Cap तो उन्हें समझाते हैं कहते हैं। गुरु माहाराज के पास जाना ना अगर कि सिक्षी कमाना ना तो भीड्ग पेना जरू सी कोân कि यहां पर सिदानफ़ यह है कि जो घोरा होता ना गोड़े के यह आपर नगोड़े मेन. आते हैं कि की वो सिर्फ सामने देखे है हुशे रेस में दोड रहा है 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 किसी Wirkin दोड रहा है तो जो इसकी उपर वैठ सूर देढ़ है कि भाई तेरे ये लगा दीए है ना तोने यहां जाना ना उन्यमार ज़ना तो ने सिर्फ सीधा जांदा उसी तरह से सिक्की बहुत असान है 배ए अगर हमने खोपे बहन बिलिंकर्स बहनुत इसका मतलब गया है कि जो भी करम कमाना है जो भी करम करना है अपने डे में अपने रात में जो भी है वो गुरू पर फोकस करके करना सिर्फ और सिर्फ गुरू के अकॉर्डिंग चलना लाइब सरेंडर करने का मतलब क्या होता है कि मैंने ये किया है लगा दो हद्कडी डाल दो जेल में अब मैं तो खुला हुई नहीं मतलब मैं इंडिपेंडन हुई नहीं यहां से मैं एक दो और चीज़े बड़ी पकड़ूँगा वो ध्यां से सुना कि मैं इंडिपेंडन तो हुई नहीं अब और यही चीज ना लोगों में भी होती है कि जब अमर शक्लिया तो I'm no more इंडिपेंडन यार मैं ना बाउंड हो गया हुआ या मैं गुरू माराज के अकॉर्डिंग लिप चलूँगा तो मैं सुबह से लेकर रात तक ऐसी ऐसी मिरसा लाइफ में चीज़ें होंगी जहां पर मिरको लगएगा कि मैं बहुत बाउंडेशन लगए हैं मिरको मैं बहुत अटक सा गया हूँ मैं कर नहीं पा रहा हूँ क्या नहीं कर पा रहा हूँ मन मत नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि गुरू माराज ने क्या दे दिया गुर मत दे दिया सेंटर करने का मतलब ही यह होता है कि जो उन्होंने कहा है बस वही करना है अपने अकॉर्डिंग ले कुछ नहीं और जो दुनिया में एची सहली हुए ना कि जो गुरू का हो गया तो इंडिपेंडनेंस चली जाती है वो बहुत अच्छी है जो इंडिपेंडनेंट लोग है आज देख लो उनों का क्या हाल है उनों को ना रब के बर में पता है ना उ अगर हम सक्सेस्फुल होने की डेफिनेशन गुरू माराज से पूछें गुरू माराज कहते हैं कि सक्सेस्फुल वो है जिसने अपनी लाइफ में वाहिगरू जी को पा लिया नॉर्मल दुनिया में सक्सेस्फुल होना क्या होता है वेल सावरेज बड़ी गाड़ी बड़ बंगला, बड़ी एक्विटी, बड़ा पैसा, बैंक बैलन, साथ पुछतो तक पैसा छोड़ जाना, अगली पुछते ने पूछना भी नहीं, इसका नाम क्या था, हमने राक बन के निकल जाना, सफर कौन करेगा, हमारी जोग, हमारी आदम, ठीक है, इसी लिए, जो खोपे है न लगाने पड़े जरूरी है, कुछ भी लाइफ में हम कर रहे हैं, इदर उदर नहीं देखना, क्योंकि खोपे लगा दिये, तो घोड़ा सड़क पर रहता है, अगर खोपे उड़ा दिये, तो वो डीरेल भी हो सकता है, वो सड़क से इदर उदर भी जा सकता है, और गुर ठीक है, तो खोपे लगा ले हम अपने आंखों के इदर, मतलब नट एक्चोली में खोपे, अपनी लाइफ में वो खोपे हम ले गया है, बिलिंकर्स, क्योंकि वो आ गए ना फिर सिखी बहुत ही केकवाग जैसी हो जाएगी, बता है? झाल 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 सत गुर की बाणी सत सत करमानो यो आतम रा मैं ली ना है